Hi guys, myself Seema Shaljanand. Welcome on my YouTube channel Sci Advance for Life Science. In this video, I will discuss here part B question of December 2019 of ecosystem control. Ecosystem control का एक वीडियो माइंड मैप के रूप में ऑलरेडी जा चुका है, जिसमें पूरा डिटेल में हमने तीनों इकोसिस्टम कंट्रोल को देखा था, top down, bottom up and wasp waist. उसके बाद उसी एक माइंड मैप के ही हेल्प से हम one by one part C question solve किए थे 2015 जून का और 2014 जून का। और ये है पार्ट बी क्वेश्चन। देखिए बच्चों, एक ही माइंड मैप से आपका कॉन्सेप्ट भी डील हो रहा है और आपका क्वेश्चन भी सॉल्व हो, सॉल्व हो रहा है। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या बोलता है, इस क्वेश्चन का डिमांड क्या है। In a lake reducing the population of a fish which feeds on plankton was followed by a decline in the rate of primary productivity. Primary productivity means primary trophic level के बारे में बात कर रहा है। यहाँ देखिए कौन सा है ये, phytoplankton. This is consistent with which one of the following hypothesis regarding regulation of primary productivity. कौन सा हाइपोथेसिस हमको बता रहा है कि प्राइमरी प्रोडक्टिविटी का पॉपुलेशन डिक्रीज हो रहा है। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी सबसे नीचे है और सबसे नीचे कौन सा था हमारा कोड, फिर से हम अगेन मैं बताऊंगी आपको ये वाला कोड। ये देखिए, पिस्की ने प्लैंक्टी से कहा जू चलो और फाइटो को पकड़ के लाते हैं। पिस्की कौन सा है, क्वाटरनरी ट्रॉफिक लेवल, और स्मॉल फिश कौन सा है आपका टर्शियरी। ये है आपका लार्ज फिश जो है पिस्की, वो क्वाटरनरी है, ये स्मॉल फिश है प्लैंक्टिवोरस फिश, ये है टर्सरी, ये सेकेंडरी एंड then ये प्राइमरी ट्रॉफिक लेवल। तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, आइए देखते हैं। Reducing the population of a fish, fish का पॉपुलेशन रिड्यूस हो रहा है। अभी देखिए बच्चों, इस बात पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ये अभी मेंशन नहीं किया है कि लार्ज फिश का पॉपुलेशन रिड्यूस हो रहा है या फिर स्मॉल फिश का पॉपुलेशन रिड्यूस हो रहा है। आगे देखिए, विच फीड्स ऑन प्लैंकटन, तो लार्ज फिश तो हमारा किस पे फीड कर रहा है, ये देखिए लार्ज फिश स्मॉल फिश पे फीड कर रहा है, तो इसके बारे में ये नहीं बोल रहा है। प्लैंकटन पे जो फीड कर रहा है उसके बारे में बोल रहा है, मीन्स स्मॉल फिश के बारे में बोल रहा है, क्योंकि स्मॉल फिश ही आपको जूओ प्लैंकटन पे, प्लैंकटन पर फीड कर रहा है। यहाँ पर ये बहुत ही की वर्ड है, इन सब बातों पे ध्यान देना चाहिए। तब उसके आगे पूछ रहा है कि प्राइमरी प्रोडक्टिविटी पे क्या असर पड़ेगा। तो अगर स्मॉल फिश मीन्स जो प्लैंकटन पे फिश फीड कर रहा है उसका पॉपुलेशन अगर रिड्यूस हो जाए, ये अगर कम हो जाएगा तो टॉप डाउन में क्या होगा, जूओ प्लैंकटन हमारा इंक्रीज करेगा, और अगर जूओ प्लैंकटन इंक्रीज कर रहा है तो ऑब्वियस है कि फाइटोप्लैंकटन डिक्रीज करेगा। फाइटोप्लैंकटन ही तो आपको प्राइमरी प्रोडक्टिविटी शो कर रहा है, क्योंकि ये प्राइमरी ट्रॉफिक लेवल में होता है। तो रेगुलेशन ऑफ प्राइमरी प्रोडक्टिविटी किस हाइपोथेसिस के थ्रू आपको बताया गया है? तो हमने ये इंक्रीज और डिक्रीज वाला किसमें देखा था? टॉप डाउन में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी में। अगर ग्राफ से चलना चाहिए, चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, स्मॉल फिश का पॉपुलेशन ये वाला, अगेन देखिए इससे पहले भी दो क्वेश्चन में ये यही ग्राफ डील हो चुका है। स्मॉल फिश का पॉपुलेशन डिक्रीज हो रहा है, मीन्स इसका बायोमास अगर डिक्रीज होगा तो जूप्लैंक्टन इंक्रीज करेगा और जूप्लैंक्टन अगर इंक्रीज करेगा तो फाइटोप्लैंक्टन डिक्रीज करेगा। ये कौन सा इफेक्ट शो कर रहा है? ये टॉप डाउन कंट्रोल शो कर रहा है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? टॉप डाउन कंट्रोल। ठीक है, ये तीन ही क्वेश्चन अभी तक इकोसिस्टम कंट्रोल से आए हैं और मैंने वन बाय वन छोटे-छोटे वीडियो डाल के आपको ये तीनों डिस्कस कर चुके हैं, इसका आंसर विथ एक्सप्लेनेशन। एक बार मैं आपको ये सजेस्ट, सजेस्ट करूँगी कि, कि कोई भी क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन देखने से पहले उस टॉपिक के माइंड मैप पर ज़रूर जाइएगा, ताकि अच्छे से उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और तब उसका अगर एक्सप्लेनेशन देखिएगा तो और भी अच्छे से समझ में आएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो please like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा और कुछ भी सजेशन देना हो तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.